यार मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगयर सिर्फ उमसे शादी करूंगा मैं अरे पपा को मैं मना लूँगा और नहीं माने तो हम बाग के शादी कर लेंगे यार बच्छा तो कोई पपा हो गय थे अरे हां हां करता हूं रिष्टे की बात क्या हो गया मैं सब छोड़ो मैं तुम्हें बता हूँ आज क्या हुआ आज ना चान देख रहा था असमान पर चान मुझे नजर नहीं आया तुम्हारी शकल नजर आई ही हे ही ही हि। वे अशेक सही है भाई सही है क्या सही है मतलब दिखा दी ना तुमने अपनी, क्या दिखा दी अरे ऐसा ही होता है मेरी जान, पता था मुझे यह होने वाला है अब यह सही से बोलना, क्यों दिमाग के दही कर रहा है इतनी एक बच्ची की खातिर, दोस ने दोस को चमाट मार दिया बच्ची यह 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 यहारा, तुम्हारी हरकतों की यह यहारा है जबसे तुम्हारी जिंदगी में यह बच्ची आई है ना, देख रहूं है तुम्हारी सारी हरकते है ना तुम मिलने आते हो, ना कॉल करते हो, और मैं कॉल करूँ तो कार्ड देते हो, और हर वक्त नमबर बिजी, और अरत के चक्कर में बच्पन के दोस्त को भूला दिया ना तुम ने, बाई ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा ही है, बटा बच्चियां हमारे पास भी बहुत आई है लेकिन हमने तुझे कभी नहीं कटाया, लेकिन जब से ही चुडएल आई है ना, तुम बच्पन के दोस्त को भूल गया है, चुडएल कुसको बूला बे, चुडएल नहीं हो इजजत से बात कर, मेरी होना अली बीवी और तरी भाबी है, और मार, और मार मुझे तू, बच् कॉड़ भी ने उठा रहा है, क्या मतलब भई, उसनों तो गाता वो तुम्हाई तरफ जा रहा है, मेरी तरफ, ओहो, समझ गया हमे, कहां गया होगा वो, कहा, डेट पर अंकल, डेट पर, क्या, डेट पर, डेट पर, कसम से अंकल, दो महिने से उसकी एक लड़की से अर बजी तक किसी से लगावा था, बैने खुद अपनी आखों से सुना है, आखों से, अरे मतलब कानों से यार, पागल होगी है अंकल वो, मुझसे तो मिलता तक नहीं है अब, और तो और तीन दिन पहले उसने मुझ पर हाथ उठाया, हाँ वो तो सही उठाया, अब सोचे अरे, बचपन के दोस पर हाथ उठा सकता है, तो बाप के साथ क्या-क्या करेगा, आने दोस को आज, अंकल आज आए न, तो सही से क्लास लेनी है उसकी, क्लास, अरे कहके ले लूँगा, उसकी टेंशन निलो, आने दोस को आज, ये चीज चाहिए अंकल, आज वो आएगा, अरे, अरुँए अंकल, आजने दो, सही है, आने दो, सही है, अमद बिटा, इधर आओ जी पपा, बोलें बिटा, कहा गयते हैं आप बताया, अपको फैशल के पास गया था अच्छा, फैशल के पास जी पपा फैशल पपा, ये फैसल नहीं मेरा कॉलज का एक दोस्त है उसका नाम भी फैसल है कॉलज का दोस्त जी, जी कॉलेजवाले फैसल असलाव अलिक बंकाल ए ओ पपा मेरे कॉलेज में दो दोसते दोने मा नाम फैसल अब तो सच बोल दे बोसी टुकड़े वाले सौरी पपा, असल में असल में आप एक लड़की के साथ थे इट पर इट पर निदे पर ने पर मिलने गया था अरे बस बस हमें बता रहा है मिलने गया था जैसे हमने कभी डेट मारी नहीं है कौन है वो लड़की एक लड़की है दिवानी सी एक लड़के पर वो मरती है नजरे जुका के शर्मा के गलियों से गुजरती है चोरी चोरी चुपके चुपके मैसिज किया करती ह कुछ कहना है शायद उसको, जाने किससे डड़ती है? जब भी मिलती है मुझ से, मुझ से पूछा करती है, पपा कैसे मानेंगे? यह पपा कैसे मानेंगे? देखा अंकल, देखा, मैंने कहा था न, अब मारे इसको! हां बेटा रोको तो सही दो मिनट तो बेटा फिर कम मिलवा रहे हो अपनी पसंद से हमें अंकल ये क्या हमने प्लेन किया था ना चुबह ये हमारे घर और बाप और बेटे के बीच का मामला है समझ भाई दफ़ाओ नहां से आगिया शॉपर डबल कराने बस तेंकियू बपा थेंकियू सो मुच्छ प्रा पज ये चम कुछ केमिल बाता हम आपसे ठीक है थेंकियू अपर नहीं दबार पानी लाओं अपर अरे ये कुषी के कासी है इस एपिन इस तेन दपीन इस ओन डपीन इस ओन दटिन असलामलीको अनकर वाली उसलाम भई खड़े क्यों है बैटे बैटे तो भई कैसी है आप जी ठीक अंगल आप कैसे हैं मैं तो A1 फर्सकलास टिप टॉप वैसे हमाद ने काफी तारीफ किया आपकी बहुत कुछ बताया आपके बारे में लेकिन एक बात बताना भूल गया शाहिए क्या वपा यह भई के असल में जादा प्यारी और खुबसूरत है तैंक यू उनकल देखो भई हमाद मेरी एक लौती ओला दे और उसको मैंने बहुत लाड़ और प्यार से पाला है और मुझे यकीन था कि जो इसकी च्वाइस होगी वो मुझे बहुत पसंद आएगी जी अंकल हमाद है इ मैंने तो आप से चाय का पूछा ही नहीं आप दो मिन रुके मैं चाय बना के लेकर आता हूँ आप बैठे अंकल मैं बना देती हो जाए बैठा खाली चाय अच्छी नहीं लगेगी एक काम करो बिस्किट बगरा लेकर आज़ो जल्ली करो बिस्किट पढ़े तो है घर में अरे वो तो चूए खागा है ना जल्ली करो आज़ेगी फिर वो वाह दूद पत्ति सब बराबरा और मिठास तो कूट कूट के बरी है चाय का असल मज़ा तो आज आया है वैसे तुम्हें किस टाइप के लड़के पसंद है अंकल जैसे हमाड है ने मतला बगर कोई हैंडसम हो चश्मा लगाता हो ब्लू कुरता पहना हो लाइफ का एक्सप देखो बई जब तक हमारे बीच में अंकल अंकल चलता रहेगा ना बात आगे नहीं बढ़ेगी हम माद और मैं दोस्तों की तरह रहते हैं और जब तुम हमारे घर में आ जाओगी तो तुम भी हमारी दोस्त बन जाओगी तुम ना मुझे शम्सू का करो शम्सू ठीक है अंकल फिर अंकल शम्सू ठीक है शम्सू बिटा भई बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके एक काम करो रोजाना सुबह से शाम तक हमारे गर आजाये करो ताके हमारे रहन सेन कभी पदा चल जाए अपको ठीक है बई? ओके लाफिस अमार बिटा छोड़ कर आजाओ इ है जाओ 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 यह मुवी देखी तुमने नहीं देखो देखो बहुत अच्छा मैसीजेस में हो कि शम्सू क्या हो गया बाई शगल बनागी तुम एठी हो हमार मैं आपको लाइक करती हूं इसलिए रोज आती हूं घर के काम करती हूं अंकल का खयाल रखती हूं वो अजीब अजीब मजाग करते हूं उसको भी मैं हसकर टाल देती हूं लेकिन आज जो उनोंने हरकत की न उफ मुझस बोला भी नहीं जा रहा जा मतलब क्या किया पपा ने बोलो बताओ मुझे क्या करा पपा ने मुझसे नहीं बताया जा रहा बोला नहीं जा रहा तो मैसेज कर रहा के बता दू हाल लिखो पपो क्या हो गया भाई क्यों गलब हाड़ो पपा आपको शरम आनी चाहिए आपने अज क्या हरकत किये नादिया के साथ मुझे अब सोच है कि मैं आपका बेटा हूं मैं नहीं रहूंगा अब यहां आज ही भाग के शाजी करूंगा अबे ओ तबी से बात कर ऐसा भी क्या क जाता मों चुका है मैं जारो हिए घर चोड़के आपा कि बत्याव पर मेरे चुक्रों पर पलता है कुछ भी नहीं है तेरे पास गर जाड़ी पैसा सब मेरा है जाजा दक्खे घाएगा बस करे शम्सू ठंडे हो जाएं कैसे थंडे हो जाओं देखा नहीं तुमने कितनी ब तदा शम्सु वह इतने छोटे दिमाग का निकलेगा, यह मिच्योर है, उसे एक माँ की जरूरत है, और मुझे भी आप जिसे एक इनसान की तलाश है, पाल पोस्के बड़ा किया, फीडर पैमपर, सब कुछ किया मैंने, क्या, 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 मुझे जैसे इनसान की तलाश जी शम्सु, मुझे आपसे मुहबबत हो गए, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ अले फूल फेगा भई, क्या कह रही हो लडगी तुम वही जो आप सुन रहे हैं, लेकिन शम्सु हमें आज ही भाग कर शादी करनी पड़ेगी, ताकि हम मात बाद में कोई पंगा ना कर सके जल्डी जाओ, सोना वगएरा पैसे सब निकालो, चला शम्सु, I love you, बस मैं अभी आती हूँ पैकिंग करके गेले शम्सु, डूद पीले, खयाल रखा करें अपना, और लाइए मैं कर दूँ मैं दुनिया से चला जाऊँ, कभी ना लोट के आऊँ, डरोगी क्या अके ले तुम आओ, जुबाव हमात, अच्छा हुआ आप आगए, मैंने पपा को विहोश कर दिया, आप भी बस जल्दी से पैकिंग कर लें, हम आज ही भाग के शादी कर लेंगे अच्छा हुआ भॉज़ ए और लॉवारmt रओन झार नंत आगे बत्तमीज तू नादिये किदर है चली गई क्या मतलब चली गई मतलब ये कि आपको बिहोश करके सब पैसा सोना लूट कर मुझे माड लगवा कर गाड़ी लेकर भाग गई है वो मुझे तो पहले ही मालूम था कि वो एक नमबर की चोर और धोके बाज लड़की है लेकिन मैंने तुम्हे सबख सिकाने के लिए सब ड्रामा किया था अच्छा अगर ये बात है तो फिर आपने उसके साथ हरकत क्यों की थी क्या पागलागलागल हो गया क्या ऐसी हरकत में सोच भी नहीं सकता मैंने तो सुरिफ और बेटा तुमने उस दो नमबर की लड़की के लिए उपने बाप से पत तमीजी की जाओ जाके मेरे लिए लाजता मलाओ शमसी हलो शमसी भी मैं तुम्हारे वगर अब नहीं रह सकता तुम मेरे साथ रहो आके इस दुन्या से भरोसा उड़ गया है मेरा I miss you समसी शमसो तुम्हें पता तो है मैं नहीं रह सकती हमाद और तुम्हारे साथ हाँ पता है ओके बाई जी है शमसी पापा अंडा हाफ प्राई चाहिए या ओमलेट ओमलेट ना दिया तुमने कुछ ना दिया स्रिम तोका दिया दोस्तो अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें अपने दोस्तों को साथ शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन भी दबाएं लेकिन प्यार कभी मत करना बिल्कुल सही कह रहा है और बेटा ये क्या पूरा ओमलेट जला वदा यही क्या आप मुझे क्यों ही लेके जाते हैं और ममा हमारे साथ क्यों ही रहती तुम्हारे पैदा होने के बाद उनको जाना पड़ा बेटा मैं तुम्हें तुम्हारे नाना से मिलवाती हूं आज जाहिर सी बात है अब जो बेटी का घर है उसके शोहर का होता है बाप के तो खेत हैं सिर्फ यही मेरा सवाल है क्या आखिर ममा वापिस गाओं क्यों आ गई हो मेरे और पपा के साथ घर पर क्यों नहीं रहती है